हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। ये टेस्ट नंबर वन कंटिन्यू में है और हंड्रेड क्वेश्चंस इसके हो गए थे, ठीक है। रिमेनिंग क्वेश्चन करेंगे इस वीडियो में। ये टेस्ट नंबर वन आज ख़त्म हो जाएगा और टेस्ट नंबर टू हिंदी का है, ठीक है। हिंदी का वीडियो आपको कल मिल जाएगा। आइए इनको कर लेते हैं। वन ज़ीरो वन से करना है ना। देखिए वन ज़ीरो वन में है, पूना की प्लेग कमेटी के अध्यक्ष रैंड और लेफ्टिनेंट आयस्ट की हत्या किसने की थी? इन दोनों की हत्या की गई थी चापेकर बंधुओं के द्वारा, ठीक है। ये 1897 की बात है। और ये जो चापेकर बंधु थे ये दामोदर चापेकर, बालकृष्ण चापेकर और वासुदेव हरीश चापेकर। वन ज़ीरो टू है, निम्नलिखित में से कौन मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड बम कांड में शामिल था? मुजफ्फरपुर जगह कहाँ की थी? बिहार की जगह थी, उन्नीस सौ आठ का समय था। और इस घटना से जो संबंधित थे खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी। इस घटना में ये किंग्सफोर्ड तो बच गया था, लेकिन एक मिस्टर कैनेडी हुआ करते थे, उनकी पत्नी और उनकी बेटी इस घटना में मारी गई थी। इस घटना के चलते प्रफुल्ल चाकी ने तो आत्महत्या कर ली थी, जबकि खुदीराम बोस को गिरफ्तार कर लिया गया था, फांसी दे दी गई थी, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। वन ज़ीरो थ्री है, निम्नलिखित में से किसने निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? अरविंद घोष। ये इसका जिक्र मिलता है बंदे वंदे मातरम, वंदे मातरम उनकी रचना भी थी ना, मैचिंग वगैरह में क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए, उनकी पुस्तक थी। वन ज़ीरो फोर में केशव बलिराम हेडगेवार ने कब राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की स्थापना की थी? ये आरएसएस की बात कर रहे हैं। आरएसएस की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पच्चीस में, ठीक है, और जगह था नागपुर। उन्नीस सौ पच्चीस का एक ही ऑप्शन है, सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ पच्चीस। निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का सदस्य नहीं था? Hindustan Republic Republican Association H R A, बाद में इसका नाम भी बदल दिया गया था, सोशलिस्ट शब्द को जोड़ दिया गया था, एच एस आर ए बोला जाने लगा था। तो पुरानी संस्था तो एच आर ए ही थी, नई संस्था एच एस आर ए थी। एच आर ए में जो मेंबर हुआ करते थे भगत सिंह थे, चंद्रशेखर आज़ाद थे, रामप्रसाद बिस्मिल थे। जबकि ये जो शिव वर्मा है, शिव वर्मा ये तब ऐड हुए थे इस संस्था में जब एच एस आर ए का गठन हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही है। वन जीरो सिक्स देखिए, वन जीरो सिक्स यहाँ पे मैच कराइए। दिल्ली षड्यंत्र केस ये अमीर चंद, ठीक है। काकोरी षड्यंत्र केस अशफाकुल्ला खां, ठीक है। लाहौर षड्यंत्र केस जतिन दास से भी ठीक है। रासबिहारी बोस का संबंध किस घटना से था? रासबिहारी बोस का संबंध था दिल्ली षड्यंत्र से, दिल्ली षड्यंत्र से, नासिक षड्यंत्र से नहीं। डी ऑप्शन यहाँ पे गलत है। वन जीरो सेवन है, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को किस केस में फांसी की सजा सुनाई गई थी? छोटे छोटे से क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है। उन्नीस सौ तीस, ये फांसी कब हुई थी? फांसी तो उन्नीस सौ इकतीस में हुई थी, है ना। तेईस मार्च हम लोग पढ़ते हैं, शहादत दिवस, लाहौर षड्यंत्र केस।
लेकिन ये जो फांसी की सज़ा सुनाई गई थी वो 1930 में ही सुना दी गई थी, अक्टूबर का मंथ था। ठीक है, चलिए, निम्नलिखित में से किसने लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी को प्रारंभ किया था? इन सभी का ईयर भी याद रखना होता है, है ना। हिस्ट्री से बड़े कठिन क्वेश्चन पूछता है PCS. 1905 में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की गई थी लंदन में। ठीक है, दो फैक्ट हो गए यहाँ पे। और स्थापना करता थे श्यामजी कृष्ण, श्यामजी कृष्ण वर्मा, डी ऑप्शन। और एक संस्था और हुआ करती थी इंडिया हाउस। इंडिया हाउस की भी स्थापना इंडियन होम रूल सोसाइटी के द्वारा ही की गई थी। 109 कानपुर षड्यंत्र केस, ये 1924 की बात है, है ना। और इसके बाद अगर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन, ये एच एस आर ए लिखा है, एच आर ए नहीं है, ठीक है। ये बाद में जो नई संस्था बनी थी, सोशलिस्ट शब्द जो जोड़ा गया था 1928 का। मेरठ षड्यंत्र केस ये 1929 का है। और कांग्रेस, ये कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी जान रहे हैं इनको, 1934, मिला लेना इसको क्या है। तो सबसे पहले हो जाएगा चौथा ऑप्शन, फिर हो जाएगा दूसरा ऑप्शन, फिर वन, और फिर सबसे लास्ट में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी बयालीस तेरह। ठीक है, चलिए 110 देखिए, बंगाल के राष्ट्रवादी मुसलमानों ने कब अहरार आंदोलन शुरू किया? ये अहरार आंदोलन जो था वो राष्ट्रीय आंदोलन से ही जुड़ा हुआ था। इस आंदोलन का जो मुख्य उद्देश्य था उसमें मुसलमानों ने ये ठाना था कि अब ब्रिटिश सरकार की हम लोग किसी भी तरह की सहायता नहीं करेंगे, किसी भी तरह की चाटुकारी नहीं करेंगे, किसी भी तरह का सहयोग नहीं करेंगे, ठीक है। और राष्ट्रीय आंदोलन से हम लोगों को जुड़ना चाहिए, ऐसा, ऐसी बातें हुई थी इस आंदोलन में। 1906 की ये बात है। 101 देखिए, 111 देखिए, एक आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एक आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था? ये तो अवध के किसान थे ना, बंगाल के नहीं थे। पहली बात तो गलत लिखी, टाइम से ही लिखा हुआ है 1921-22 में अवध के किसानों ने एक आंदोलन चलाया। एक आंदोलन के प्रमुख नेता मदारी पासी और सहरेब थे। ठीक है, दूसरा पॉइंट सही है, पहला गलत है, केवल टू हो जाएगा। 112 में क्या है, यहाँ पे दो स्टेटमेंट हैं और डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट 1915 के बारे में पूछा है। पहली बात लिखिए, इस एक्ट का जो उद्देश्य था प्रथम विश्व युद्ध के दौरान और उसके बाद भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के राष्ट्रवादी और क्रांतिकारी गतिविधियों को रोकने का था। ठीक है, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। दूसरी बात है, इस अधिनियम के स्थानीय सरकार को परीक्षणों के लिए तीन आयुक्तों को नियुक्त करने की शक्तियाँ दी, जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के पद के पद से नीचे हो सकते हैं। ये जो भारत का रक्षा अधिनियम था 1915 वाला, यह एक तरह से इमरजेंसी क्रिमिनल लॉ था और जितनी भी राष्ट्रवादी और क्रांतिकारी गतिविधियाँ होती थीं क्रांतिकारियों के द्वारा, उन सभी गतिविधियों को रोकने का यहाँ पे प्लान था इस एक्ट में। इस तरह के प्रोविजंस हुआ करते थे।
और क्रांतिकारियों के द्वारा जो भी यहाँ पे आंदोलन हुआ करते थे, इन्हीं प्रोविज़न के द्वारा, इन्हीं सब एक्ट के प्रोविज़न के द्वारा उन सभी आंदोलनों को कुचल दिया जाता था। जैसे हम लोग अनुशीलन समिति के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों बातें सही हैं। एक सौ तेरह है, निम्नलिखित घटनाओं को उनकी घटना के क्रोनोलॉजी यहाँ पे बताइए। यहाँ पे PCS mantra ने क्वेश्चन तो ठीक ही डिज़ाइन किए हैं, जैसे ये हिस्ट्री का टेस्ट है ना, तो यहाँ पे एंशिएंट इंडिया, एंशिएंट इंडिया से मिडिवल इंडिया, फिर मॉडर्न इंडिया, यहाँ पे सभी क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तीनों फेज के क्वेश्चंस आपको यहाँ पे एक ही टेस्ट में दिख रहा है। ये अलीपुर बम षड्यंत्र 1908 है ना, 1908। चटगांव शस्त्रागार छापा कब हुआ था? ये तो 1930 की बात है। काकोरी ट्रेन डकैती जान रहे हैं, काकोरी ट्रेन कब? 1925 ना। डलहौजी स्क्वायर बम कांड ये भी 1930 का है। और दिल्ली लाहौर षड्यंत्र ये 1912 का है। वीडियो को पॉज करना और ये थोड़ा सा देखना, ठीक है, ये सब मिलाते रहना, ईयर थोड़ा सा रिकॉल कर लेना। 114 है, यहाँ पे भी वही कालक्रम व्यवस्थित करना है, आसान है। रोलेट एक्ट जल्दी से बता दीजिए, 1919, 1919। खेड़ा सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह 1918 है। अहमदाबाद मिल मजदूरों की हड़ताल ये 1918 है। यहाँ पे देखो ईयर जब सेम हो जाता है तो फिर डेट भी ध्यान रखना होता है। चंपारण 1917। और इस क्वेश्चन को तो कई बार पूछा है PCS है ना, जिसमें ईयर सेम रहते हैं और आपसे एक तरह से डेट जानना चाहता है वो। तो सबसे पहले तो चंपारण ही आ जाएगा, 1917, 4 हो जाएगा, ये गया ये गया। इसके बाद अहमदाबाद मिल मजदूरों की हड़ताल हुई, फिर खेड़ा सत्याग्रह हुआ और फिर 1919 में रोलेट एक्ट 4312 हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन। 115 देखिए, स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1919 का, सॉरी 29 का अधिवेशन इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि 1929 लाहौर अधिवेशन, और लाहौर अधिवेशन किस लिए जाना जाता है? लाहौर अधिवेशन पूर्ण स्वराज के लिए जाना जाता है, है ना, पूर्ण स्वराज के लिए। तो पहली बात देखिए, कांग्रेस के उद्देश्य के तौर पर स्वशासन प्राप्ति की घोषणा की। स्वशासन की कोई बात नहीं की थी, ठीक है, पूर्ण स्वराज की बात की थी, शब्दों पर ध्यान रखना। कांग्रेस के लक्ष्य के तौर पर पूर्ण स्वराज प्राप्ति को स्वीकृत किया गया, बी ऑप्शन सही है, बाकी सब गलत है। 116 देखिए, यहाँ पे इल्बर्ट बिल के बारे में बताइए। यहाँ पे सीन क्या था, यहाँ पे इशू क्या था? प्रोविज़न थे कि भारतीय जज, इंडियन जज भी यूरोपीय लोगों के मुकदमे सुन सकता है, लेकिन यूरोप वालों को ये पसंद कैसे आता है ना? काला जज, काले रंग का जज, भारतीय जज इतने बुद्धिमान कैसे हो गए कि ये हम लोगों का मुकदमा सुन लें, इस तरह का ये लोग सोचते थे। ये फिरंगी लोग भारतीय मजिस्ट्रेट को इतना योग्य थोड़ी ना समझते थे।
देखिए यहाँ पे क्या है, भारतीय और यूरोपीय लोगों के मध्य नस्लीय भेदभाव, ठीक है, ये बात तो सही है। और यहाँ पे क्या है, भारतीय सीमाओं पर विशेषकर उत्तरी पश्चिमी सीमा पर सुरक्षा में चूक, ये सब नहीं है। भारतीय सरकार सरकार द्वारा भारतीय मीडिया घरानों का दमन करना, उनका राष्ट्रीयकरण करना, ये सब नहीं। पहली बात ही सही है बस अकेले, ठीक है। चलिए, ये इल्बर्ट बिल टाइम पूछा जाता है, याद रखना, 1883, 1883। 117 निम्नलिखित में से कौन एक जवाहरलाल नेहरू का जीवनीकार है? इनके जीवनीकार का नाम है फ्रैंक मोरिस, ये ऑप्शन सही है, आसान सा क्वेश्चन है। 118 देखिए, यहाँ पे दो कथन दिए हैं। खिलाफत आंदोलन को मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा प्रारंभ किया गया था, ये बात तो बिल्कुल गलत है। इसका श्रेय किसको जाता है? ये तो अली बंधुओं द्वारा किया गया था ना, शौकत अली और मोहम्मद अली। पहली बात गलत होगी। कथन टू में है, इस आंदोलन ने पुनः हिंदू मुस्लिम के बीच की दूरी को बढ़ा दिया। नहीं, ये बात गलत है, यहाँ पे तो एकता में वृद्धि हुई थी, ठीक है, यहाँ पे दूरी बढ़ाने की बात है, दोनों गलत हो जाएगा। एक सौ उन्नीस साइमन कमीशन का गठन 1927 में हुआ, ठीक है, गठन तो हुआ था, गठन 1927 में हुआ था और भारत में आया कब था? 1928 में, ठीक। यहाँ पे गलत बताना, ध्यान रखना, पहली बात सही लिखी हुई है। साइमन कमीशन के गठन का उद्देश्य भारत से ब्रिटिश को प्राप्त ब्रिटिश को प्राप्त राजस्व के संबंध में एक रिपोर्ट तैयार करना था। ये बात गलत है, यहाँ पे तो संवैधानिक सुधारों की बात करने के लिए इसका गठन किया गया था ना, संवैधानिक सुधार 1919 का जो एक्ट था इसका रिव्यू भी करना था। तो दूसरी बात गलत है, यहाँ पे गलत पूछा था, केवल टू हो जाएगा। 120 देखिए, कांग्रेस अधिवेशन और अध्यक्ष, मैच कराइए जल्दी से। 120 देखिए, 120 में यहाँ पे कांग्रेस सेशन और अध्यक्ष मिलाई है। 1905 1905 का सेशन बनारस में हुआ था, गोपाल कृष्ण गोखले सही है। 1906 का सेशन कलकत्ता में हुआ और चेयर किया था दादा भाई नेहरू जी ने। 1910 का सेशन इलाहाबाद में हुआ, विलियम वेडरबर्न ने इनको चेयर किया था, ठीक है। 1907 हम लोग सूरत विभाजन पढ़ते हैं और इसको चेयर किया था रास बिहारी घोष ने, ठीक है। रास बिहारी घोष बोल रहा हूँ, रास बिहारी घोष अलग थे और रास बिहारी बोस अलग है, यहाँ पे बोस लिखा हुआ है, तो ये ध्यान रखना, ये क्वेश्चन अच्छा है, सुमेलित नहीं है। सी ऑप्शन यहाँ पे सही है, यहाँ पे बोस की जगह घोष होना चाहिए था। चलिए उन्नीस एक सौ इक्कीस देखिए, 1916 के लखनऊ अधिवेशन में कौन सा प्रमुख समझौते संपन्न हुए थे? देखिए, उग्रवादियों को कांग्रेस में शामिल करना, ठीक है, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच समझौता, ये भी हुआ था। सूरत विभाजन यानी 1907 में जो उग्रवादी बाहर हो गए थे कांग्रेस से, वो फिर से आके यहाँ पे मिल मिल गए थे, है ना, सम्मिलन हो गया था। तो ये सारी बातें हम लोग जानते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। एक सौ बाईस मुस्लिम लीग की स्थापना किसके नेतृत्व में की गई थी? ढाका में की गई थी 1906 में, है ना, 1906 में ढाका में नवाब सलीमुल्लाह द्वारा।
और मुस्लिम लीग के जो पहले अध्यक्ष थे, है ना, पहले अध्यक्ष, ये पहला ऑप्शन लिखा है वकार उल मुल्क मुश्ताक हुसैन, ये फर्स्ट चेयरमैन थे मुस्लिम लीग के। चलिए 123 देखिए, लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने की थी। इस क्वेश्चन को तो हम लोग अभी कर चुके हैं, है ना। और इंडिया हाउस के बारे में भी पढ़ा था कि इंडिया हाउस की स्थापना जो लंदन में की गई थी इसी सोसाइटी के द्वारा ही की गई थी, ठीक है, गदर पार्टी के द्वारा नहीं। तो दूसरी बात यहाँ पे गलत है, पहली सही है, लेकिन यहाँ पे गलत बताना है तो दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए, आसान आसान से क्वेश्चन है। सोहन सिंह भाकना 1913, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन क्रांतिकारी पेरिस से सैन्य प्रशिक्षण प्राप्त कर भारत आया था? ये हम लोग पढ़ते हैं हेमचंद्र कानूनगो के बारे में। और भारत में आके इन्होंने क्या किया था? बम का कारखाना भी खोला था, है ना, कलकत्ता में। 126 बताइए इनको जल्दी से बताइए, क्रोनोलॉजी में लाइए। दांडी मार्च कब हुआ था? 5 मार्च 1930, है ना। तृतीय गोलमेज सम्मेलन, तृतीय गोलमेज सम्मेलन, ये हम लोग सम्मेलन पढ़े हैं, ज़्यादातर आप देखोगे तीन सम्मेलन हुए थे ना गोलमेज राउंड टेबल, ये ईयर के लास्ट में होते थे, है ना। तो मोटा मोटा याद रखा करें नवंबर के मंथ में, ठीक है, नवंबर दिसंबर। और ये तीसरी बात है, ये तीसरी तीसरे थर्ड की बात है, तो ये 1932 की बात हो जाएगी। मैकडोनाल्ड अवार्ड ये भी 1932, लेकिन ये 16 अगस्त है। पूना पैक्ट ये 25 सितंबर, ये 25 सितंबर। देखिए यहाँ पे काफ़ी ईयर सेम है, तो ये कठिन क्वेश्चन हो गया, बट बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, इसलिए इतना भी कठिन नहीं है, ठीक है। पॉज करना वीडियो को, ये सब मिलाना आप बैठ के। 127 देखिए, निम्नलिखित में से किसके द्वारा all India anti untouchability league Mahatma Gandhi साहब के द्वारा, है ना, 1932 में। इसी का फिर बाद में नाम बदल दिया गया था हरिजन सेवक संघ। और पहले जो संस्थापक हुआ करते थे, इसके अध्यक्ष हुआ करते थे घनश्याम दास बिड़ला, ठीक है, घनश्याम दास बिड़ला। एक सौ अट्ठाईस उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में निम्नलिखित में से किस प्रांत में कांग्रेस की सरकार नहीं बनी थी? देखिए जहाँ जहाँ पर नहीं बनी थी वो है बंगाल, पंजाब और सिंध। पंजाब को हटा दीजिए, बंगाल को हटा दीजिए, तो एक और दो हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर नहीं पूछा है कहाँ पर नहीं बनी थी, तो आंसर तीन और चार होगा, एक और दो मत लगा देना। वन टू नाइन देखिए उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस द्वारा कांग्रेस के अध्यक्ष के पद से इस्तीफा देने के बाद किसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया था? पट्टाभी सीतारमैया। ये सब तो अब रट गया होगा ना आप लोगों को। इसी के बाद फिर बोस साहब ने क्या किया था? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। एक सौ तीस निम्नलिखित में से कब मुस्लिम लीग द्वारा द्वि राष्ट्र का सिद्धांत, द्वि राष्ट्र का सिद्धांत प्रस्ताव पारित किया गया? ये 1940 में।
वन थर्टी वन लिनलिथगो प्रस्ताव या फिर अगस्त प्रस्ताव। लिनलिथगो के बारे में हम लोगों ने क्या सीखा था? इनका कार्यकाल सबसे लंबा रहा। इसमें लिखा है प्रस्ताव स्वीकार किए जाने पर तुरंत भारत को डोमिनियन स्टेट का दर्जा दिया जाएगा। ये जो यहाँ पे तुरंत लिखा है ना, ऐसा कुछ भी नहीं था, है ना। ये डोमिनियन स्टेट स्टेटस कब दिया जाएगा भारत को, इसका कोई टाइम फिक्स नहीं था। इन्होंने जो ये तुरंत लिख दिया, ठीक है, तो टाइम की कोई सर्टेनिटी नहीं थी, पहली बात गलत है। वायसराय की कार्यकारिणी में सभी सदस्य भारतीय होंगे, ये तो महा गलत है। यहाँ पे दोनों बातें गलत हैं, ठीक है। एक सौ बत्तीस देखिए, किसके द्वारा क्रिप्स मिशन के प्रस्तावों को दिवालिया होने वाला बैंक कहा गया? ये बोला गया था जे एल नेहरू द्वारा। और महात्मा गांधी के द्वारा क्या बोला गया था? पोस्ट, पोस्ट डेटेड चेक, है ना, ऐसा कुछ बोला था। चलिए वन थर्टी थ्री देखिए, निम्नलिखित में से कौन क्रिप्स मिशन से वार्तालाप के दौरान कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता थे? मुख्य प्रवक्ता यही थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ये ऑप्शन सही है। जे एल नेहरू तो एक सहयोगी के रूप में थे बस। वन थर्टी फोर है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था? ये जो रेजोल्यूशन था भारत क्विट इंडिया मूवमेंट का, क्विट इंडिया मूवमेंट का जे एल नेहरू द्वारा प्रस्तुत किया गया था। वन थर्टी फाइव, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गठित ये जो पैरेलल गवर्नमेंट चल रही थी, समानांतर सरकार के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? बताइए, बलिया में किसकी समानांतर सरकार चल रही थी? ये चित्तू पांडे जो लिखा है सही लिखा है, ये बिल्कुल करेक्ट है। सतारा में ये बी वाई चौहान, ये भी करेक्ट है। और ये जो तामलुक, तामलुक एक जगह का नाम है, बंगाल की जगह, यहाँ पे जो समानांतर सरकार चल रही थी ये मातंगिनी हजारा की नहीं चल रही थी, ये चल रही थी सतीश सावंत की, ठीक है। तो तीसरी बात यहाँ पे गलत है, गलत पूछा था, केवल थ्री हो जाएगा। एक सौ छत्तीस देखिए, कालक्रम बताइए। सी आर फार्मूला कब लाया गया था? उन्नीस सौ चवालीस में। लियाकत अली और देसाई पैक्ट आया था अप्रैल 1945 में। वेवेल योजना भी है 1945 की बात है, जून के मंथ की। तो ये सब लाइन से है, ठीक है, वन टू थ्री हो जाएगा। वन थर्टी सेवन देखिए, नाइनटीन फोर्टी फाइव में हुए शिमला समझौता में निम्नलिखित में से किसने भाग नहीं लिया था? हिंदू महासभा ने यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं किया था, ठीक है। चलिए वन फोर्टी एट देखिए, सॉरी थर्टी एट देखिए, कैबिनेट मिशन के प्रस्ताव के विषय में बताइए। पाकिस्तान की मांग को नकार दिया गया, ठीक है, ये बात सही है। भारत में संघीय शासन की स्थापना की बात की गई थी, ये भी सही है। संविधान सभा के गठन की भी बात की गई थी, तीनों सही है यहाँ पे।
वन थर्टी नाइन देखिए, भारत की आज़ादी के समय निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष था? आज़ादी के समय पूछ रहे हैं, आसान है, आचार्य जे बी कृपलानी थे। ठीक है। वन फोर्टी है, निम्नलिखित में से कौन सा रेजिमेंट आज़ाद हिंद फौज के अंतर्गत गठित नहीं किया गया था? यह है पटेल रेजिमेंट। बाकी गांधी रेजिमेंट हुआ, नेहरू रेजिमेंट, आज़ाद रेजिमेंट, ये सब इसी के अंतर्गत थे। और एक रेजिमेंट और था, रानी रेजिमेंट। ठीक है, इसको भी याद रखना। तो ये टेस्ट नंबर वन हम लोगों ने यहाँ पे ख़त्म कर लिया। टेस्ट नंबर टू हिंदी का है, ये कल मिल जाएगा आपको। ठीक है, चलिए, थैंक यू.